नम्सकार and welcome to my channel Mudta Home S Times Classes इसमें हमारा next topic ऄस्टार्ट होता है Agoraि cotton के बाद lecen जिसमें manufacturing के बारे में देख चूके हैं इसकी manufacturing lijnen का अक्तपादन कासे होता है इसका process हो गया है फारेश्टिक्स फारेश्रिष्थ डेखे लुजियम थेक्रिश्टिक्स फीप होती, 11 परसंट गोन पैक्टिन 9.5 परसंट रहेगा परिपक्वन औरस्थ में जब यह मैचुर हो जाएगा तो सेल लूज 66-70 परसंट रहेगा जो फैट है वसा है वो 2-4 परसंट रहेगी प्राकृतिक अश्रधियां उसमें आएगी तो 26-30 परसंट लेंथ की बात करें वानस्पति सबसे लंबा रिस्टा जो सबसे लंबा पौधा होता है और अस्तन इसकी जो लेंथ होती है लंबाई होती है दस से बीस इंच तक होती है व्यास 15-18 माइक्रों अनु वीच्णी है रचना यानि जो माइक्रोस्कोपिंग फ्रॉक्चर है वो बेलनाकाल गुल चमकदार तथा रिधर भास समान दिखाई देते यानि एक ट्यूप के समान नली के समान रहती है चमक प्राकृतिक चमक इसमें मूम वा पैक्टिन की उपस्थित के कारण होती है रंग जो कलर है वो पिली से गहरे-पीले रंग का होता है गलाने पर ग्री कलर में हो जाता है लेकिन हाइक्क पॉटन से मजबूत रहेगा तैंसिटी इसकी जो टैंसिल स्ट्रेंथ है इसका अभाव हो रहता है किछने से ही तूट जाता है इलाश्टिसिटी का भी अभाव रहता है क्योंकि कड़ा होते और परिसज्जा में सिकन प्रतिरोधी बनाया जाता है प्रतिस खंदोधा जैसी बोलते है अभाव होता है इसका भी यानि लेनन की वस्त्रों में इसका भी अभाव रहता है एक बार लेनन ची वस्त्रों पर शिचन पड़ जाये तो भी नायस्या पर नहीं हटते हैं ताप समभाव्ता जो heat conductivity है वो गर्मी की मौसम के लिए निकूल है लेनन की वर्स्तर विद्धित समभाव्ता जो electric conductivity है लेनन का विद्धित का अच्छा समभाव के वर्सतर अत्यन तरांदायक है नमी अवसोशड़ किर्वाव क्रवाव था अधिक रगणेपर ख़ता है लेकिन उस्अ ज्यादा रगड़े था दूर्ट भीदने पर इसकी मजबूती 20% और बढ़ जाती है दाजिता है हम सूखी ताप का प्रभाव देखें तो लिनन का जो फाइबर है कपास की समान जो लानशील होता है या अधिक ताप पर जो लशता है लोग के लोग अटाने के बाद भी है लिननन का जो फाइबर हो जलता रहता है कागज की जthoseन little के समान रहता है दू परीवम प्रकास का प्रभाव दस्या हानिकार का प्रभाव द बाद ROM पड़ेगा अधिक समय तक रखने पर इसकी जो शो यापी सिटी यह ये संधू कमी आ जाती है तो प्रभाव इसका भी ने पढ़ता जो सोच में जिवानों है یंका प्रभाव पढ़ता लेकिन सफून का पढ़ता है इसका प्रभाव पढ़ता है इंका य एक दूबार पहनने जाने की पश्चाथी इसमें सलवर्टी पढ़ जाती है जो कि इस तरीके से ही अटाया जा सकता है अब इनकी केमिकली प्रोपर्टीस की बारे में देखी केमिकल जो करेक्टरिस्टिक्स हैं उनको देख लेते हैं तो सबसे पहले अमल का प्रभाव जो इस भी इनने निर्बल कर चदे पहुचाते हैं और चार का प्रभाव देखें तो इस पर कोई प्रभाव नहीं पढ़ता है रंगों की प्रभाव में देखें तो इसका भी कोई प्रभाव नहीं पढ़ता ब्लीच का प्रभाव वस्त्र कमजोर हो जाते हैं इसमें पसीने के प् बारत और बांगलादीष में होती ही रही है बांगलादीष से प्राप्त जूच्छी हाइज ग्वालिटी का होता है जो फाइबर होता है जूची हाइज हाइज प्रफम इस्थान पर है अब इनकी मैनुफाक्श्रिंग देख लेते हैं तो जूच की खेती जो है वह ऊष्ण जूट का पौधा बारशिक होता है और इसकी लंबाई छे सी 12 तक होती है गलाणी का प्रोसेस क्या है इसमें यहां गलानी के लिए इसमें वारा से पंदरा दिन लग जाते हैं इसे पानि में डूब वॉय जाते हैं तोड़ कर वकूट-कर रिस讃 अलग करना इसे इसरे सब स्कुट करना तो इससे बी इसरे- औलग किये जाते हैं कताई करना she is spinning जिसे बोलते हैं यह कड़े होते हैं इसमें ंतनितायपी आपटिसандята लचक पुत्यसता सक्त अभाव ओता है यह 10 जोलंशील होते हैं शीगर्णत सीय आग पकड़ते हैं रोविंग प्रेम की सहाथा से सुधत तयार किया जाते हैं विनाय करना जिसेर बीविंग बूलते हैं बुनाईसे कारे कठिन हैं लेकिन फुर्दिरी फ़स्तर तियार होते हैं कि यह टफ पड़ जाता है कड़े होने के कारण फिर प्रपर्टीज इंटु देख लेते हैं इनका यूट की प्रपर्टीज और उनका यूज़िस क्या है तो हाई क्वालिटी का यूट चमक कुमल इवन आकशक होता है यह हलकी पीले रंका होता है इसका विरंचिन करना कठिन है परन्तु आजकल इसी विरंचिन भी किया जा सकता है जूट के रेसे अधिक तापे नम वातावारण में नस्ट हो जाते हैं इन पर सुक्ष्म जीवों का भी अत्तिदिक प्रभाव पड़ता है नमी यूगत वाता वाता की किया, दोड़तі martyr का प्रभाव भी इस इस पर हानिकारक होता है इस विरह से कम जोर हो जाते निर्बल वो कर कम जोर हो जाते हैं जिससे इनकी कारे जहाता है जूट को रंका ब्लीकिस इंसे विभिन उप्योगी चीजें जासे ठयले आदि बनाएं जाते है जूटका बीच रिक्ति स्थान को भरने के लिए किया जाता है जिससे जल अवरोधक आधी उपयोगी वस्त बनाए जाने लगे है तो इस वीडियो में हमारा जूट खतम होता है नेक्स वीडियो में आगे कर टॉपिक जैसे बूल है इन सब की बारे में बात करेंगे इस वीडियो में इ